Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, डेली बेसिस पे मैं आप लोगों को यूपी पुलिस कांस्टेबल की हिंदी के मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवा रहा हूं, लेकिन ये मैं लेखपाल के लिए भी आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, क्योंकि लेखपाल में भी आपकी अच्छी खासी हिंदी आनी है। अच्छी खासी का मतलब 25 क्वेश्चंस पूरे हिंदी के टॉपिक से आने हैं, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। चूँकि आप सभी लोग जानते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल और यूपी लेखपाल की वैकेंसी बहुत ही जल्द निकलने वाली है। आप ये समझ सकते हैं कि मुश्किल से 10 दिन के अंदर दोनों ही वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएंगी उत्तर प्रदेश के अंदर। तो मैं आपसे बोलूँगा कि आप लगातार हमारे चैनल को देखते रहिएगा, क्योंकि लेखपाल और यूपी पुलिस कांस्टेबल के रिगार्डिंग लगभग वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ताकि आपके एग्जाम की तैयारी जो है वो बेहतर से बेहतर हो सके। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। पहला क्वेश्चन सर आपके सामने कि स्वर्ण शब्द का आपको बताना है कि स्वर्ण शब्द कैसा शब्द है। स्वर्ण, तो आप सभी लोग जानते हैं स्वर्ण एक तत्सम शब्द है। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्वोत्तम विलोम शब्द बताना है। आय का विलोम शब्द क्या होगा? सिंपल क्वेश्चंस, आय का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो अगर हम बात करें आय के विलोम शब्द की, तो आय का विलोम शब्द हो जाएगा वह। क्या होगा सर? वह। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको बताना है कि जड़ का विलोम शब्द क्या होगा। जड़ शब्द का आपको विलोम शब्द बताना है। तो जड़ शब्द का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो जड़ शब्द का विलोम शब्द हो जाएगा चेतन। क्या हो जाएगा? चेतन। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सर? दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्द है? आपसे पुल्लिंग शब्द पूछा है क्वेश्चन नंबर फोर में। देखो और फिर बताओ, पुल्लिंग शब्द आपको बताना है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? मोती। मोती शब्द जो है वो एक पुल्लिंग शब्द है। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा? मोती शब्द एक पुल्लिंग शब्द है, क्योंकि रत्नों के नाम आपके पुल्लिंग में गिने जाते हैं या पुल्लिंग में आते हैं, लेकिन एक रत्न जो स्त्रीलिंग में आता है वो है आपका मणि। क्या है? मणि। ये भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी चल कर रहे हैं, चाहे यूपी लेखपाल हुआ, यूपी ट्रिपल एस सी पीटी हुआ, यूपी पुलिस कांस्टेबल हुआ, तो इन सभी से संबंधित कोर्स आपके Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर चलाए जा रहे हैं। ये सारे एग्जाम की प्रिपरेशन आप यूपीपीएससी कैटेगरी और यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी के अंदर कर सकते हैं। इसमें जितने एग्जाम दे रहा है दिख रहा है वो तो है ही, और जो नहीं दिख रहा है जैसे UP Lekhpal, UP triple SC PET, UP police constable या उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम है सभी की प्रिपरेशन कर सकते हैं केवल एक ही Subscription के साथ। आपको Subscription यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी दोनों एक ही कैटेगरी है, उस कैटेगरी के अंदर आपको Subscription परचेस करना है। परचेस करने के दौरान अपने चैनल का नाम Indian Study जो आपका नाम है, बस विदाउट स्पेस आपको अप्लाई करना है। आपको दिख रहा होगा चैनल पे Indian Study, ये आपको अप्लाई करना है विदाउट स्पेस, तो आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेस करने के लिए इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। और एक बार आप परचेस कर लोगे फिर आपका काम खत्म, आपका काम पढ़ने का है, बाकी काम Unacademy का रहेगा। तो इसलिए अगर आप आ, सारे एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं, उत्तर प्रदेश के जितने भी अंदर, अंदर आगामी एग्जाम है, तो आप सब्सक्रिप्शन जरूर परचेस कर लीजिएगा, जरूर से चेकआउट कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको बताना है कि कौन सा फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ये आपसे पूछा है। तो सही आंसर हो जाएगा फूल का पर्यायवाची कौन सा शब्द नहीं है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका तनुजा। तनुजा जो है ये एक फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। रस खानी कवे इन राखिन ते ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारे, उपयोग पंक्ति में कौन सा छंद है? दो वार्णिक छंद के ऑप्शंस दिए, दो मात्रिक छंद के दिए। तो यहाँ पर सवैया छंद है और सवैया एक वार्णिक छंद है। सवैया छंद में 22 से लेके 26 तक के वर्ण होते हैं। देखते हैं कितने वर्ण हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस निकले। बाईस से छब्बीस के बीच में वर्ण निकले, तो बस सवैया छंद का उदाहरण होगा। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। आच्छादित का आपको उचित विलोम, उचित विच्छेद आपको बताना है कि आच्छादित का सही विलोम संधि विच्छेद क्या होगा। तो सही आंसर हो जाएगा आपका आ प्लस छादित, तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से घोष वर्ण आपको बताना है। घोष की बात होएगी तो तुरंत में आपके दिमाग में हर वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा व्यंजन आ जाना चाहिए। पहला व्यंजन है पा, तो ये आपका एक अघोष का उदाहरण होगा। टा पहला व्यंजन है, अघोष का उदाहरण होगा। पा फा ये पा वर्ग का दूसरा व्यंजन है, ये भी अघोष है। दा ता वर्ग का चौथा व्यंजन है। ता था दा धाना तीसरा व्यंजन है, ना कि चौथा। तो ये तीसरा चौथा पांचवा घोष कहलाता है, तो यही होगा तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अशुद्ध शब्द आपको पहचानना है, देखो और फिर बताओ। कल्याण, देखो कल्याण नहीं होता है, कल्याण होता है। पहले ऑप्शंस में सही लिखा, चौथे ऑप्शंस में गलत लिखा, जो गलत था वही आपको छांटना था, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में देखो तो सही आंसर हो जाएगा आपका अच्छत, जबकि अछत होता है। तो पहले ऑप्शंस में सही लिखा, तीसरे ऑप्शंस में गलत लिखा, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। कौन सा स्वर नहीं है, ये आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर इलेवन। वह शब्द एक स्वर नहीं है, व्यंजन का उदाहरण है, चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा। जहां उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाती है वहां कौन सा अलंकार होता है?
जहां उपमेय में उपमान की समानता की संभावना व्यक्त की जाती है तो वहां पर कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। कौन सा? उत्प्रेक्षा। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, करपट का आपको तद्भव शब्द बताना है कि करपट का तद्भव शब्द क्या होगा। तो करपट का तद्भव शब्द हो जाएगा कपड़ा। क्या होगा सर? कपड़ा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। चौदह से पंद्रह में आपको मुहावरा बताना है। अपनी फिल इन द ब्लैंक्स अलग पकाना, सिंपल क्वेश्चन से बता सकते हो। अपनी खिचड़ी अलग पकाना, तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अक्ल के फिल इन द ब्लैंक्स दौड़ाना, अक्ल के घोड़े दौड़ाना, पहला ऑप्शन करेक्ट। पढ़ रहा था मैं कौन सी क्रिया है? तो पढ़ रहा ये एक संयुक्त क्रिया की, आ, संयुक्त क्रिया का एक उदाहरण है। रहा था से पहचान जाओगे कि संयुक्त क्रिया है, पहला ऑप्शन करेक्ट। उससे पढ़ा नहीं जाता, वाच का कौन सा रूप प्रयुक्त हुआ है? इसमें कौन सा वाच है? उससे पढ़ा नहीं जाता। जाता क्रिया मैंने आपको बताया था लगभग आपको भाववाच में देखने को मिलेगी, तो भाववाच होगा पहला ऑप्शन करेक्ट। अशुद्ध वाक्यों को पहचानना है क्वेश्चन नंबर 18 में। मेरा नाम एक प्रलयंकर हुंकार हुआ है, तो ये दूसरा ऑप्शन अशुद्ध है, जबकि पहला इसी का शुद्ध वाक्य है। ठीक है, तो ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 19 देखो, इसमें कौन सा अशुद्ध वाक्य है? तो सही आंसर हो जाएगा ऐसी एक आध बातें और देखने में आती हैं, ये अशुद्ध है जबकि इसका शुद्ध वाक्य पहले ऑप्शंस में लिखा। ठीक है, वीर रस का स्थायी भाव आपको बताना है कि वीर रस का स्थायी भाव क्या होगा। तो वीर रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा दोस्तों? उत्साह। तीसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। राजपुत्र में कौन सा समास है? सिंपल क्वेश्चन है। राजपुत्र यानी कि राजा का पुत्र, और जब कारक चिन्हों का बोध होता है तो वहां पर अपने आप ही तत्पुरुष समास हो जाता है, पहला ऑप्शन करेक्ट। बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, वाक्य में कौन सा कारक है? देखो और फिर बताओ। करण कारक होगा, दूसरा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। से कारक चिन्ह का यूज साधन के लिए या जोड़ने के लिए यूज हुआ, करण कारक होगा। आपको बताना है यहाँ पर वाक्यों के लिए एक शब्द। विशेष अवसर पर विशिष्ट लोगों के समक्ष दिया जाने वाला विद्वतापूर्वक भाषण क्या कहलाता है? इसको हम अभिभाषण कहते हैं। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। क्या कहते हैं? अभिभाषण। जिसके पास कुछ भी ना हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको हम आकिंचन बोलेंगे। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। क्या सर? दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अंगूठा दिखाना है इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है?
तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अंगूठा दिखाना है इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है। तो दोस्तों ये थे आपके 25 हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जैसे कि यूपी लेखपाल में पूछे जाने हैं, तो पूरे ही क्वेश्चंस मैंने आपको करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।